भारते क्रिकेट को दर्जनों से ज़ादा पेस बॉलर देने वाले MRF पेस पाउंडेशन की अधिकारी दो दिवसीय दोरे पर राजधानी राची में है जिसमें मुख सेलेक्टर की भूमिका में पूर वास्टेलियाई तेज गेंदबाज क्लेन मेगरा जे स्चे के खिलाडियों को सही लाइन और लेंथ में गेंदबाजी करने के टिप्स दे रहे हैं राज के युवा खिलाडियों पर पूर वास्टेल याई देज गेंदवास का कहना है कि यहां के खिलाडियों में नेच्रूल टैलेंट है। वही वल्ड कप 2019 के प्रबल दावेदार के तौर पर ग्लेन ने ऑस्टेलियाई टीम को ही बताया है। लेकिन भारते टीम पर उनका कहना है कि अगर भारते टीम प्रेशर हैंडल कर लेती है तो रेजल्स पॉजटिव होगे। वही उन्होंने टॉप तीन टीमों में उस्टेलिया, इंग्लैंड और भारते टीम को शामिल रखा है। इदर धोनी के सन्यास के मसले पर गलेन का कहना है कि एमस सन्यास कब लेंगे या उनसे बहतर कोई नहीं जानता। लेकिन दोनी को जितना भी एक्सपिरियंस है उससे युवा खिलाडियों को काफी जादा फाइदा मिल रहा है। और महेंदे सिंग दोनी का कोई विकल्प नजर नहीं आता है। दोनी को लेकर उनका कहना है कि वह एमस की बहुत रिस्पेक्ट करते हैं और दोनी एक क्लास के प्लियर है। क्योंकि उन्हें प्रेशर हैंडल करना आता है। जबकि विराट कोली के मसले पर मेगरा ने कहा है कि विराट कोली एक एनरजेटिक खलाडी है लेकिन उनमें सैयम की कमी है। बहराल MRF Foundation ने भारतिये टीम को कई खिलाडी दिये हैं। वही अब JSCA के प्रयास से MRF की अधिकारी शहर में 30 खिलाडीयों को ढूंड रहे हैं। जिन MRF PACE Foundation में ट्रेनिंग दी जाएगी। इसी को लेकर पूर्व उस्टेलियाई तेज गिन बास ग्लैंड मिग्रा दो दीवस्ये राची दौरे पर हैं। कैमरामेन अविदास के साथ अंजिरी कुमार न्यूस 11 राची।